हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे। आज जिस टॉपिक पे हम लोग बात करने जा रहे हैं ये काफी इंपॉर्टेंट है और आप लोगों के एग्जाम में ये ऐड भी करा गया है। आज हम बात करेंगे डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ गवर्नमेंट की जो कि दुनिया में पाई गई हैं। एंशिएंट टाइम में किस तरीके से गवर्नमेंट की टाइप्स थी, अलग अलग फॉर्म्स थी, आज की डेट में आप लोगों को किस तरीके से देखने को मिल रही है। और एक मैराथन लेक्चर होगा, इसी के लास्ट में हम लोग Mcqs को भी डिस्कस करेंगे, तो आप लोग इस लेक्चर को लास्ट तक देखिएगा। अगर ये लेक्चर पसंद आएगा तो आप इसको लाइक कर सकते हैं। साथ ही साथ जो लोग ये चैनल पहली बार देख रहे हैं आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और ये किस एग्जाम में था, ये आप लोगों के जम्मू जो Kashmir University का एग्जाम हो रहा है Junior Assistant का, उसमें ये ऐड करा गया है। तो हम लोगों ने एक प्रॉपर कोर्स भी आप लोगों का जो है ऐप अपलोड कर दिया है। इस पूरे कोर्स की फीस सिर्फ चार सौ रुपये है। जो बच्चा ये लेना चाहता है आप इसको ले सकते हैं हमारी ऐप को डाउनलोड करके, और उसमें आपको ये complete course including typing test वगैरह सब आपको एक ही जगह पे मिल जाएगा। और इसमें आपको कंप्लीट Mock Test भी जो है यहाँ पे हम लोग प्रोवाइड कर देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को। क्लास काफी इंटरेस्टिंग होगी तो थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहला सवाल अगर मैं बात करूं गवर्नमेंट को लेके कि गवर्नमेंट होता क्या है, गवर्नमेंट किस तरीके किस, किस चीज को कहा जाता है, तो वो आप लोगों को पता होना चाहिए कि देखो गवर्नमेंट बेसिकली होता क्या है। एक सिस्टम होता है या फिर कुछ ग्रुप ऑफ पीपल होता है जो कंट्रोल करते हैं या रूल करते हैं पूरी कंट्री को। अगर मैं सिंपल लैंग्वेज में बात करूं, अगर आ, मैं इंडिया की बात करूं, यहाँ पे इंडिया में आप लोग देखते हैं कि गवर्नमेंट आप लोगों को देखने को मिलती है कि ठीक है इलेक्शंस होते हैं प्रॉपर तरीके से, डेमोक्रेसी में हम लोग जीते हैं, इंडिया लार्जेस्ट डेमोक्रेसी है, आप लोगों ने सबने पढ़ा है। लेकिन जरूरी नहीं है कि हर एक जगह में आपको इस तरीके से ही देखने को मिलता हो, बहुत सारी अलग अलग फॉर्म्स आ जाती हैं। और जो ये सिस्टम होता है, जो ये ग्रुप ऑफ पीपल होता है, इसे क्या कहा जाता है, इसे कहा जाता है गवर्नमेंट। ठीक है, ये गवर्नमेंट होती है। अब ये अलग अलग तरीकों की होती है। गवर्नमेंट को काफी सारे वर्ड जो है डिफाइन करते हैं, जिसमें एक आ जाता है आपका मोनार्की, ओलिगार्क ओलिगार्की, डेमोक्रेसी। ये सारे जो है ये ग्रीक या रोमन ओरिजिन से जो वर्ड है ये ड्राइव करे गए हैं। टोटल टाइप्स कितनी आ जाती हैं, तो अलग अलग जगहों पे आपको अलग अलग टाइप्स दिखने को मिल जाएगी। तो एक इन शॉर्ट अगर हम बात करें, आज हम इन सभी टॉपिक्स पे बात करेंगे कि ये सब होते क्या है। अब एक बार हम इनको डिटेल में सबको डिस्कस करते हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करूं डेमोक्रेसी की, आ, तो जो आप लोगों को आज की डेट में देखने को मिलती है, ये सबसे पॉपुलर एक फॉर्म है गवर्नमेंट की आज की डेट में, जो प्रेजेंट टाइम है 2023 की अगर मैं बात करूं, जो आपको देखने को मिलता है, आपको मैक्सिमम कंट्रीज में क्या देखने को मिलेगी, आपको डेमोक्रेसी देखने को मिलेगी। जिसका क्या मतलब होता है, जिसका मतलब होता है of the people, for the people and by the people, यानी कि लोगों से, लोगों के लिए और लोगों के द्वारा। यहाँ पे ये बेसिक यहाँ पे आता है। अब डेमोक्रेसी का है, देखो डेमोक्रेसी भी जो है ये अपने आप में ही दो में डिवाइडेड है। अब दो किस तरीके से आती है, एक आ जाती है आपकी डायरेक्ट डेमोक्रेसी और एक आपकी आ जाती है रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी। अब अपने आप आप लोगों से पहला सवाल ये है कि रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी किस तरीके से आ गई, जहां पे आपके जो लोग हैं वो वोट करते हैं, अपने रिप्रेजेंटेटिव को चुनते हैं। अब बहुत सारी लोग चीजों को आप लोग रिलेट कर पाएंगे, क्यों? क्योंकि ये जो डेमोक्रेसी है ये आपको इंडिया में देखने को मिलती है। अब क्या होता है यहाँ पे, यहाँ पे ये चीज जो है आप लोग याद रखिएगा, अगर आपसे पूछा जाएगा इंडिया में किस टाइप की डेमोक्रेसी है, डायरेक्ट है या रिप्रेजेंटेटिव है, तो यहाँ पे जो डेमोक्रेसी आप लोग देखते हैं ये हमारी रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी आती है, जहां पे लोग क्या करते हैं, वोट करते हैं, अपने रिप्रेजेंटेटिव को सिलेक्ट करते हैं और वो रिप्रेजेंटेटिव जो है आगे जाके क्या करते हैं, वोट करते हैं जितने भी पॉलिसी को इनिशिएटिव जो होते हैं उसको लेके। कि मान लीजिए कोई बिल पास होना है, अब बिल क्या होगा, बिल आप लोगों का जाएगा पार्लियामेंट में, वहां पे जब वोटिंग होगी, अब ऐसा नहीं है कि हम लोग घर पे बैठ के वोटिंग करेंगे, वहां पे वोट कौन करेगा, वहां पे वोट करेंगे आपके रिप्रेजेंटेटिव जिनको आप लोगों ने सिलेक्ट करके वहां तक पहुंचाया है। तो ये किस टाइप की डेमोक्रेसी आ जाती है, ये आ जाती है रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी। और दूसरी जो मैंने आप लोगों को यहाँ पे अभी बताया डायरेक्ट डेमोक्रेसी क्या होती है। देखो डायरेक्ट में क्या होता है, जो लोग हैं वो डायरेक्ट वोट करते हैं पॉलिसी इनिशिएटिव्स को लेकर। और यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट याद रखना, डायरेक्ट रिप्रेजेंट डायरेक्ट डेमोक्रेसी की अगर फॉर्म एग्जांपल पूछी जाएगी तो वो है स्विट्जरलैंड। ये डायरेक्ट क्वेश्चन जो है एग्जाम में फ्रेम हो सकता है, तो इस पॉइंट को इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिएगा। अब दो तरीके की और डेमोक्रेसीज होती हैं, एक आपकी आ जाती है पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी, एक आपकी आ जाती है प्रेसिडेंशियल डेमोक्रेसी। नाम से भी आप लोगों को काफी सिमिलर लग रहा होगा। पार्लियामेंट्री में क्या होता है, जो हेड ऑफ स्टेट होता है, प्रेसिडेंट जो होता है वो अलग होता है from the head of the government जो कि प्राइम मिनिस्टर होता है। वापस से पार्लियामेंट्री की अगर मैं बात करूं, इंडिया में आप लोगों को किस तरीके की देखने को मिलती है, आप लोगों को पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी देखने को मिलती है। जैसे कि सबसे इंपॉर्टेंट एग्जांपल आ जाती है इंडिया, लार्जेस्ट डेमोक्रेसी है दुनिया की। यहाँ पे छोटी से छोटी चीज को लेके भी इलेक्शन होते हैं, फिर वो आपके क्लास का मॉनिटर ही क्यों ना चुनना हो। तो ये बहुत अच्छी चीज है। लेकिन अब यहाँ पे बात करेंगे पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी को लेके, यहाँ पे आप लोग प्राइम मिनिस्टर भी देखते हैं और साथ ही साथ प्रेसिडेंट भी देखते हैं। प्रेसिडेंट जो है वो एग्जीक्यूटिव पावर्स रखते हैं यूनियन की, लेकिन जो प्राइम मिनिस्टर है वो एक्चुअल पावर जो है कैरी करते हैं काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के साथ। अलग अलग आप लोगों ने भी देखा होगा, होम मिनिस्टर हो गए या हमारे जितने भी बाकी सब मिनिस्टर्स होंगे, ये सब मिलके यहाँ पे अगर मैं बात करूँ सिंपल लैंग्वेज में, पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में आपको हेड ऑफ द स्टेट कौन देखने को मिलता है, वो है प्राइम मिनिस्टर। अब दूसरी की अगर मैं बात करूं प्रेसिडेंशियल डेमोक्रेसी की, यहाँ पे बात की जाए तो यहाँ पे क्या है, इसमें गवर्नमेंट का कोई हेड नहीं होता, बट यहाँ पे हेड ऑफ स्टेट होता है। एग्जाम्पल के तौर पे याद रखिएगा यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, यहाँ पे जो हेड है वो है प्रेसिडेंट, और इन्हें ही Head of the executive branch of government कहा जाता है और हेड ऑफ द स्टेट भी यहाँ पे प्रेसिडेंट ही होता है। जैसे आप लोगों ने देखा होगा जो बाइडन को इनसे पहले क्या थे, इनसे पहले थे डोनाल्ड ट्रंप। ये क्या थे, ये यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के प्रेसिडेंट थे और यहाँ पे ये सबसे ज्यादा जो है पावर्स जो अगर मैं बात करूं तो इनके पास थी। तो यहाँ पे दोनों पॉइंट आप लोगों को क्लियर हो गए हैं पार्लियामेंट्री। अब देखो यहाँ पे एक और चीज मैं पूछूंगा, अब इंडिया देखो 1947 में क्या हुआ था, आजाद हुआ था, ठीक है, 1947 में डेमोक्रेसी का कंसेप्ट यहाँ पे आया, लेकिन इससे ये आया कहाँ से? अब बहुत सारे बच्चे कहेंगे, अब मैं आपको अगर बात करूं यहाँ पे कि ठीक है यूनाइटेड किंगडम की अगर मैं बात करूं तो आप उसको किस में कंसीडर करोगे? आप बोलोगे ठीक है यार वहां पे भी तो हमारे ऋषि सुनाक जो है वो प्राइम मिनिस्टर बने हैं, ठीक है, आप लोगों के दिमाग में आएगा। मैंने आप लोगों को ये भी कहा था याद रखना ऋषि सुनाक की जो पार्टी है वो उसका नाम क्या है, और ये पेपर में डायरेक्ट पूछा गया था। अब आप लोग कहोगे ठीक है सर वहां पे भी प्राइम मिनिस्टर है, उनके पास भी पावर होती है, तो हम बोल देंगे कि ठीक है यूनाइटेड किंगडम किस में आ जाती है, पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में, लेकिन ये नहीं है, ठीक है। आप अभी हम लोगों ने पहला एक टाइप पढ़ा है, पहली फॉर्म पढ़ी है जिसको हम लोगों ने क्या कहा है यहाँ पे, पहली फॉर्म पढ़ी है जिसको डेमोक्रेसी कहा जाता है। मैंने क्लियर कर दिया आप लोगों को डेमोक्रेसी किस तरीके से होती है। डेमोक्रेसी आप लोगों की आ जाती है एक तो डायरेक्ट, जिसमें क्या है रिप्रेजेंटेटिव सिलेक्ट करने की जरूरत नहीं है, हर एक इंडिविजुअल जो है वो डायरेक्ट यहाँ पे पॉलिसीज को किस तरीके से बनाया जाएगा, एक्सेप्ट करना है नहीं करना है, यहाँ पे डायरेक्ट वो कर सकता है। दूसरा रिप्रेजेंटेटिव एग्जाम्पल मैंने आपको किसकी दे दी, एग्जाम्पल दे दी हमारे प्यारे भारत की। दूसरी साथ ही साथ प्रेसिडेंशियल और पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी के ऊपर भी हम लोगों ने यहाँ पे डिस्कस कर लिया। अब दूसरे के ऊपर बात करते हैं, अब यहाँ पे बात करेंगे मोनार्की के ऊपर, ठीक है। दूसरी फॉर्म आ जाती है यहाँ पे कौन सी, सेकेंड फॉर्म आ जाती है मोनार्की। मोनार्की में क्या होता है, ये आज की डेट में अगर मैं बात करूं प्रेजेंट सिनेरियो में इतनी पॉपुलर नहीं है जितनी डेमोक्रेसी है। ये पहले लेकिन बहुत ज्यादा फेमस थी, हर एक जगहों पे आप लोगों को जो है मोनार्की देखने को मिलती थी। फिर वो हमारी लोकल अगर मैं बात करूं जैसे किंगडम्स होते थे वहां पे भी आप लोगों को ये जो है देखने को मिलती थी। अब यहाँ पे क्या होता था, यहाँ पे एक फैमिली रूल करती थी और उसके बाद क्या होता था, वो टाइटल जो है वो पास कर दिया जाता था आने वाली जनरेशंस को। जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा जम्मू कश्मीर की अगर मैं बात करूं या कहीं की भी बात करूं, कोई एक राजा आए थे, फिर उन्होंने अपने बेटे को राजा बनाया, फिर बेटे को बनाया। फिर अगर आप मुगल्स को देखो या कहीं पे भी देखो, पहले जो एक फॉर्म चलती थी मोनार्की की वो बहुत ज़्यादा कॉमन थी। फिर आहिस्ता आहिस्ता डेमोक्रेसी आना शुरू हुई, तो मोनार्की आज की डेट में बहुत कम हो गई है। लेकिन मोनार्की भी आपकी दो टाइप्स की कंसिडर की जाती है। इसमें सबसे पहला क्या आ जाता है आपका, आता है कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की और दूसरा आपका आता है एब्सोल्यूट मोनार्की। देखो इसमें फर्क क्या है अब मैं आपको बताऊंगा। कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की की एग्जांपल आती है यूनाइटेड किंगडम, जो मैंने आपको पहले बताया। अब होता क्या है, आप लोगों ने देखा होगा कि चार्ल्स थ्री जब क्वीन एलिजाबेथ का डेथ के बाद इन्हें क्या बना दिया गया, इन्हें वहां का राजा घोषित कर दिया गया कि ये अब वहां के राजा हैं। लेकिन पार्लियामेंट भी वहां पे साथ में काम करती है और पार्लियामेंट जो है वो मोस्टली जो है गवर्नमेंट को कंट्रोल करती है। लेकिन यहाँ पे आप लोग देखिए, यहाँ पे आपको एक राजा भी दिखेगा, यहाँ पे आपको एक गवर्नमेंट भी देखने को मिलेगी। अब राजा अगर आ रहा है, यानी कि जो एक क्राउन है या फिर जो मैंने कहा था जैसे टाइटल है वो पास ऑन हो रहा है, जनरेशन टू जनरेशन एक एक के पास जाए जा रहा है, तो यहाँ पे मोनार्की तो आपको देखने को मिलेगी, लेकिन यहाँ पे गवर्नमेंट भी है, तो ये आपकी कॉन्स्टिट्यूशनल के हिसाब से भी काम हो रहा है। तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, इसको हम लोग कहते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की। यहां तक क्लियर है। अब बात करेंगे एब्सोल्यूट मोनार्की के ऊपर। अब एब्सोल्यूट मोनार्की की सबसे बड़ी एग्जांपल क्या है, वो है सऊदी अरेबिया। यानी कि यहाँ पे आज भी वन फिगर या फिर वो पोप हो सकता है जो कि रूल करता है पूरे देश को। यानी कि यहाँ पे आज भी जो प्रिंस है या जो किंग है वो आज भी सेम पास ऑन करते जा रहे हैं और जिन उन्हीं फैमिली से जो है राजा जो है वो बन के आ रहे हैं। और बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट याद रखना, सऊदी अरेबिया आपसे डायरेक्ट पूछ लिया जाएगा कि ये किस टाइप की गवर्नमेंट में आती है। ऑप्शन में आपको हो सकता है कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की और आपको एब्सोल्यूट मोनार्की दोनों दे दिए जाए, तो याद रखना ये एब्सोल्यूट मोनार्की में आती है। और बहुत सारी कंट्रीज हैं, इनके नाम भी याद रख लेना। वेटिकन सिटी है, ब्रुनाई है, एस्वातिनी है, ओमान जो है, ये सब आपकी जो है ये आपकी एब्सोल्यूट मोनार्की में कंसीडर की जाती है। अब यहाँ पे अगर मैं बात करूं ऑटोक्रेसी, हम लोग अभी आगे पढ़ेंगे। It exist in the form of absolute monarchy and dictatorship today. ये मैं थोड़ा सा डिटेल में बताऊंगा तो आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। फिलहाल यहाँ तक I hope आपको अब मोनार्की भी क्लियर हो चुकी होगी। अभी तक हम लोगों ने दो को पढ़ा है, I hope इनमें आपको कोई डाउट नहीं होगा। डेमोक्रेसी की अगर बात करूं, डेमोक्रेसी में क्या पढ़ा था, डेमोक्रेसी में हम लोगों ने पढ़ा है डायरेक्ट क्या होती है, मैं साथ साथ में रिपीट करते रहूंगा ताकि आप लोगों को याद हो जाए। और एक हम लोगों ने पढ़ा था रिप्रेजेंटेटिव क्या होती है। रिप्रेजेंटेटिव की एग्जांपल आ गई आपकी इंडिया, और डायरेक्ट की एग्जांपल कौन सी आ गई आपकी, डायरेक्ट की आ गई आपकी स्विट्जरलैंड। ठीक है, वैसे ही डेमोक्रेसी एक आपकी पार्लियामेंट्री होती है, जिसमें मैंने वापस से बताया इंडिया क्यों, क्योंकि यहाँ पे क्या होती है, पावर्स किसके पास होती है, प्राइम मिनिस्टर के पास। वहीं दूसरी हम लोगों ने क्या देखी थी यहाँ पे, पार्लियामेंट्री के अलावा प्रेसिडेंशियल देखी थी, जिसमें किसके पास होती है, प्रेसिडेंट के पास। एग्जाम्पल क्या आ गई, यूएसए। वही हम लोगों ने दूसरा क्या पढ़ा यहाँ पे, मोनार्की पढ़ा है। मोनार्की में हम लोगों ने एक पढ़ी एब्सोल्यूट यानी कि कंप्लीट मोनार्की, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट नाम क्या आ जाता है, सऊदी अरेबिया। इसमें क्या होता है, अपने वंशज के पास जो जनरेशन वाइज ट्रांसफर होता है। और दूसरा हम लोगों ने देख लिया कॉन्स्टिट्यूशनल। कॉन्स्टिट्यूशनल में क्या हो गया कि आपको किंग तो दिखेगा साथ में, लेकिन आपको एक कॉन्स्टिट्यूशन भी देखने को मिलेगा। मैक्सिमम पावर कॉन्स्टिट्यूशन के पास होगी। एग्जाम्पल के तौर पे क्या आ गया है यहाँ पे, यूनाइटेड किंगडम। क्लियर है यहाँ पे दो। नेक्स्ट पे चलते हैं, आगे वाले और इंटरेस्टिंग है, आपको लोगों को पढ़ने में मजा आएगा। मैं बात साथ साथ में रिवाइज करवाते रहूंगा ताकि आपको इस लेक्चर के बाद कोई भी, भी ये लेक्चर दोबारा पढ़ने की जरूरत ना पड़े और पेपर में आप इसका आंसर कर देंगे। नेक्स्ट आती है आपकी ओलिगार्की। अब यहाँ पे ये क्या है, देखो एक ग्रीक वर्ड है जिसका मतलब होता है ओलिगन, जिसका मतलब हो गया आपका फ्यू, और आर को मतलब जिसका रूल।
अगर मैं बात करूं कहीं हद तक ये मोनार्की की तरह सिमिलर होती है, लेकिन यहाँ पे क्या होता है, ये जो पावर होती है कुछ लोगों के बीच में रहती है, यानी कि कुछ फैमिलीज के बीच में रहती है। और मैक्सिमम टाइम पे क्या होता है, जो नेशन के वेल्दी एलाइट क्लास आ जाती है, जो काफी अमीर लोग आ जाते हैं, उनके पास ही रहती है। ओलिगार्की की अगर यहाँ पे बात करूं, मोनो से आप लोग समझ सकते हैं, मोनो का मतलब होता है सिंगल, ओलिगार्की ओलिगार्की का मतलब हो जाता है कि कुछ फ्यू, यानी कि कुछ लोग होंगे यहाँ पे जो ये करते हैं। अब यहाँ पे ऑटोक्रेसी की बात करूंगा जो मैंने आपको पहले लिखाया था। अब मोनार्की और ओलिगार्की में डिफरेंस क्या है? ओलिगार्की में क्या होता है, ये नेसेसरीली डिपेंड नहीं करता कि जो उसी खानदान में पैदा होता है, अगर मैं सिंपल लैंग्वेज में बात करूं। बट यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे कोशिश की जाती है, या फिर जो वेल्थ वेल्दी लोग होते हैं या फिर जो कैपेबल होते हैं रूल करने के, उनको यहाँ पे मौका मिल जाता है, जिनके पास पैसा बहुत है। ठीक है, कहीं ना कहीं आप लोग देखते हैं बहुत सारी जगहों पे आपको इस तरीके की एग्जांपल्स आपके अपने आप दिमाग में आएगी। तो ये यहाँ पे एक फर्क है। यहाँ पे ये नहीं कि आप इस खानदान में पैदा हो गए, आपके दादा परदादा राजा थे तो आप ही देश को चलाओगे, आप ही यहाँ पे गवर्नमेंट जो है वो रन करोगे, सिस्टम को कंट्रोल करोगे। बट यहाँ पे एक फर्क आ जाता है खास तौर पे। लेकिन क्या होता है, जो कि वेल्थी लाइट क्लास होती है वो। अब ऑटोक्रेसी की अगर मैं बात करूं, ऑटोक्रेसी में क्या होता है, not only comes under a monarchy but it can also compare to oligarchy. अब होता क्या है, यहाँ पे एक डिक्टेटर आता है जो रूल करता है हर एक चीज को। अब यहाँ पे इस चीज को याद रखना, ये जो मैंने यहाँ पे लिखा था ना ऑटोक्रेसी को लेके, ये आज की डेट में अगर बात करूं तो आज की डेट में आपको मोनार्की में इतना देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि देखो सऊदी अरेबिया में इतना है नहीं जितना आज से बहुत पहले मोनार्क्स में जो होती थी चीजें। वहीं आज की डेट की अगर बात करूं, डिक्टेटरशिप और मोनार्की को मिला के अगर कुछ चीज बनती है तो वो आपकी आ जाती है ऑटोक्रेसी। अब यहाँ पे क्या है, रशिया के पास ओलिगार्की थी काफी सेंचुरीज तक, पहले सजाज थे, उन्होंने और जो है चीजों को रूल करा था। उसके बाद जो है यहाँ पे राइज ऑफ सोवियत के दौरान डिक्टेटर्स आए थे काफी सारे, जिसमें एक नाम आप लोगों ने सुना होगा व्लादिमीर लेनिन और जोसेफ स्टालिन। इन दोनों ने काफी देर तक रूल करा था यहाँ पे। ऑटोक्रेसी इसी को ही कहते हैं। और दो नाम और याद रखना, एक आपका आता है प्लूटोक्रेसी और एक आपका आता है स्ट्रेटोक्रेसी। प्लूटोक्रेसी में क्या होता है, वापस से वेल्दी लोग जो है वो रूल करते हैं, जिसमें एथेंस आपके थे, जो स्पार्टा थे एंशिएंट ग्रीस में, जो रूल करा जाता था वेल्दी लोगों के द्वारा, और उनके पास पावर जो होती थी वो किंग लाइक ही होती थी, जैसे किंग्स के पास पावर होती थी वैसे होती है। अब ये प्लूटोक्रेसी में अगर एग्जाम्पल याद रख लेना यहाँ पे इन दोनों की। और वहीं अगर बात करूं स्ट्रेटोक्रेसी की, इसमें जो है रूल किया जाता था मिलिट्री के द्वारा। अब एंशिएंट रोम में क्या था, जब मैरियन रिफॉर्म्स आए थे 107 बीसी में, तो जो मिलिट्री थी वो डिफेक्टो पॉलिटिकल पावर बन चुकी थी उस समय। तो यहाँ पे यहाँ पे ये दो एग्जाम्पल्स के साथ अगर हो सके तो इनको याद रख लेना, कई बार डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ से फ्रेम हो जाता है। नेक्स्ट पे बात करेंगे, ये सबसे इंपॉर्टेंट है और इसमें आपको बहुत बार क्वेश्चन जो है वो बनते हुए देखने को मिलेंगे।
टोटलिटेरियन, अब वापस से अगर वर्ड को ब्रेक करूं, आप लोग इसको देख लीजिए टोटल, ठीक है, आपको यहां से ही सब चीजें जो है क्लियर हो जाएगी। जो लीडर्स हैं उनके पास काफी ज्यादा एब्सोल्यूट पावर होती है, वो ना ही सिर्फ गवर्नमेंट को कंट्रोल करते हैं लेकिन लोगों की जिंदगी को भी कंट्रोल करते हैं। ऐसा नहीं है कि इस टोटल, टोटलिटेरियन में ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ रूल्स बना देंगे, आपके पास पावर है कि आप कोई रूल लेके आएंगे आप उसको पास कर देंगे। आपके पास यहां तक कि इतनी पावर है कि आप किसी नॉर्मल इंसान की जो पर्सनल लाइफ है उसको तक आप लोग जो है कंट्रोल कर सकते हो, आपके पूरे वश में है, आपकी मर्जी है। अगर आपको कोई बंदा पसंद नहीं आया आप उसको मरवा सकते हो, ठीक है। आपका बर्थडे आपको किसी ने विश नहीं किया, आप उसको खत्म कर सकते हो, ये आपका इसमें आ जाता है। Citizens have no say in government and this government is forceful and extreme. अब यहाँ पे क्या होता है, मान लो कि आप हो, आपने बोला कि भाई आज मेरा बर्थडे है, आज सब बच्चे येलो कलर के कपड़े पहनेंगे, पूरी की पूरी कंट्री येलो कलर के कपड़े पहनेगी, उसमें एक बेचारा इंसान है जिसके पास येलो कलर के कपड़े नहीं है, आप उसको मरवा सकते हैं। ये मैं एक आपको एग्जांपल दे रहा हूँ, और बहुत सारी कंट्रीज में ऐसी चीजें जो है ना कई बार देखने को मिलती भी थी। आज की डेट में भी आपको बहुत सारी जगहों पे देखने को मिलेगी, जिसमें सबसे बड़ा नाम आ जाता है आपका नॉर्थ कोरिया में, ठीक है। तो यहाँ पे जो चीजें चलती हैं, बहुत सारे लोग इसमें जो है कंफ्यूज हो जाते हैं, लेकिन आप याद रखना अगर आपको ऑप्शन में ये वर्ड दिखेगा आप इसको जरूर मार्क करना। मोनार्क वहां पे आंसर नहीं होगा, वहां पे टोटलिटेरियन जो होगा आंसर होगा। अब एग्जाम्पल की अगर बात करूं, जो नाजी जर्मनी थी एडोल्फ हिटलर के टाइम, वहां पे जो टैक्टिक्स टैक्टिक्स यूज होती थी वो ये थी। अब होता क्या था, कंट्रोल करना था पूरी कंट्री को, तो जो लीडर्स थे सोवियत यूनियन के उन्होंने भी इसको फॉलो करा, नाजी ने भी फॉलो करा, जर्मनी जो थी उन्होंने भी करा, अडोल्फ हिटलर ने पूरा यहाँ पे किया। जो अपोजिशन में अगेंस्ट में आवाज उठाता था कि नहीं यार ये चीजें गलत हैं, वो उनको ही खत्म कर देते थे। अब यहाँ पे क्या है, यही चीज आप लोग देख सकते हैं, the silence the opposition by killing and held absolute power, पूरी की पूरी पावर इनके पास थी। और प्रेजेंट टाइम में आप लोग देख सकते हैं एग्जाम्पल क्या है यहाँ पे, ये है नॉर्थ कोरिया की। तो यहाँ तक क्लियर है आप लोगों को। नेक्स्ट पे बात करते हैं हम लोग। इसके बाद आ जाता है यहाँ पे कम्युनिज्म। अब कम्युनिज्म जो है ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, ये सेंट्रलाइज्ड फॉर्म आ जाती है गवर्नमेंट की, जिसको एक सिंगल पार्टी, अब सिंगल पार्टी से आप लोगों को दिमाग में सीधा सीधा नाम आना चाहिए, वो है चाइना, ठीक है। अब आप लोगों को होमवर्क लिख लीजिए, आप लोग कमेंट बॉक्स में बताना है कि चाइना की जो सिंगल पार्टी है उसका नाम क्या है, ठीक है। अब यहाँ पे होता क्या है, यहाँ पे जितने भी ऑथोरिटेरियन होते हैं in its rule inspired by German philosopher जो थे कार्ल मार्क्स, उनकी फिलोसफी पे ये पूरी इंस्पायर्ड है, which follows this type replaces private property and a profit based economy with public ownership and communal control of economic production like labor, capital goods, natural resources, etc. और यहाँ पे क्या है, यहाँ पे सिंपल याद रखना, कम्युनिज्म में सिंगल पार्टी रूल होता है मैक्सिमम टाइम यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। और सबसे बड़ी एग्जांपल आ जाती है यहाँ पे पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना। इसके अलावा क्यूबा, लाओस और वियतनाम में भी आपको कम्युनिज्म जो है इस टाइप की गवर्नमेंट जो है देखने को मिलती है। नेक्स्ट पे आते हैं, थियोक्रेसी की क्या होता है। अब देखो थियोक्रेसी क्या होती है, यहाँ पे जो रूल किया जाता है ये रिलीजन बेस्ड होता है। आज की डेट में ईरान में आप लोगों को इस तरीके का देखने को मिलता है मिक्स्ड थियोक्रेटिक गवर्नमेंट जो आप यहाँ पर आप यहाँ पे देखेंगे, जिसमें काफी सारे सुप्रीम लीडर जो हैं वो काम करते हैं प्रेसिडेंट का और, और सेवरल काउंसिल्स के साथ। यहाँ पे जो कॉन्स्टिट्यूशन और जस्टिस है वो बेस्ड है इस्लामिक लॉज के ऊपर, यानी कि जैसे कि मैंने आपको बताया एक रिलीजन पे अगर कोई चीज बेस्ड होती है या जिस तरीके से गवर्नमेंट फॉर्म होती है उसको हम लोग क्या कहते हैं यहाँ पे थियोक्रेसी। अब यहाँ पे पेपर में डायरेक्ट पूछा जाएगा कि ईरान में जो गवर्नमेंट है वो किस तरीके की है, जो मॉडर्न ईरान में है वो आपकी इस फॉर्म में कंसीडर की जाएगी। नेक्स्ट पे आते हैं सोशलिज्म क्या होता है। सोशलिज्म देखो ये कंप्लीट जो अभी मैंने कम्युनिज्म में आपको बताया इसका कंप्लीट ऑपोजिट होता है। यहाँ पे क्या किया जाता है, यहाँ पे कोऑपरेशन जो है उसको इनकरेज किया जाता है rather than competition among citizens. यहाँ पे कम्युनिज्म की तरह ये आपस में ही कंपटीशन नहीं करवाया जाता, यहाँ पे कोऑपरेशन का जो है वो ज्यादा ध्यान रखा जाता है। सिटीजन्स को as a class of society माना जाता है और यहाँ पे कोशिश की जाती है कि यही लोग जो है ये ओन करें means of production, distribution of goods, services and a centralised government manages its unlike communism. और साथ ही साथ when they replace its public ownership in the favour of government. अब एग्जाम्पल के तौर पे तीन कंट्रीज के नाम याद रखना, अल्जीरिया, तंजानिया और वेनेजुएला में आपको सोशलिज्म की फॉर्म की गवर्नमेंट देखने को मिलती है और ये कहीं ना कहीं हानिकारक है, ये भी याद रखना। नेक्स्ट पे आते हैं एरिस्टोक्रेसी क्या होती है। ये एक और टाइप की जो है आपको गवर्नमेंट की फॉर्म ही है जो देखने को मिलती है। ये ओरिजिनेट हुई थी एंशिएंट ग्रीक में और रेफर करी जाती है उस गवर्नमेंट को जिसमें स्मॉल एलाइट रूलिंग क्लास आते हैं। एरिस्टोक्रेट्स क्या होते हैं, इनके पास पावर होती है over those in a lower socio economic class. It, its members are generally chosen based on their education, upbringing and genetic or family history. अब यहाँ पे देखो क्या होता है, इस क्लास में क्या आ जाता है, इस फॉर्म में क्या आ जाता है। यहाँ पे ये नहीं है कि आप लोग अगर आपके पिताजी राजा थे तो आप ही इसमें आओगे, ऐसा नहीं है। आप इसमें देख सकते हो यहाँ पे क्या है, इसके जो मेंबर्स होते हैं जो इसको चलाते हैं वो या तो पढ़े लिखे लोग होते हैं या तो जो कोई एक सोसाइटी में काफ़ी वेल एस्टेब्लिश्ड अगर कोई इंसान है वो उसमें कंसिडर किया जाता है, या कोई एक अच्छी फैमिली से बिलोंग करता है, मान लीजिए कोई राजा की फैमिली से, तो वो भी इसमें बिलोंग करेगा। और एरिस्टोक्रेसी की अगर मैं बात करूं, ये आपको कहीं ना कहीं अब आप बोलोगे कि ओलिग्रेसी ओलिगार्की में क्या फर्क था और एरिस्टोक्रेसी में क्या फर्क था, क्योंकि अगर मैं आपको वापस से वहां पे लेके चलूं जब हमने पढ़ा था यहाँ पे, तब आप बोलोगे कि ठीक है सर यहाँ पे भी हम लोगों ने डिस्कस करा था कि कुछ लोग हैं या कुछ फैमिलीज हैं जो यहाँ पे आते हैं और इसको रूल करते हैं। तो यहाँ पे जो सबसे बड़ा मेजर डिफरेंस है वो यही है कि ओलिगार्की में क्या था कि वहां पे जो मेंबर थे वो इलाइट क्लास से आते थे। अगर आपके पास पैसा है आप इसमें आप आप रूल करेंगे, आप उसमें आ जाएंगे। लेकिन यहाँ पे क्या है, ये डिफरेंट है किसके अकॉर्डिंग, एरिस्टोटल के अकॉर्डिंग। ये भी अब याद रखना, इन दोनों वर्ड जो अलग इंपॉर्टेंट है उसको मैंने हाईलाइट कर दिया है। जो एरिस्टोक्रेसी होती है is ruled by the best members of society. अब इसमें क्या है, इसमें जो बेस्ट मेंबर है एक सोसाइटी का, अब अगर मान लो दस लोग हैं, उनमें एक ऐसा है जो सबसे ज्यादा पढ़ा लिखा है, जो आ, काफी होनहार है, तो वो जो है आगे आएगा और उसको ये पावर मिलेंगी कि वो डिसाइड करेगा कि किस तरीके से चीजें जो है चल सकती है अपनी पॉलिसीज बनाने में या बाकी सब चीजों में। अब एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं बताऊं, वर्ल्ड वॉर वन तक ब्रिटेन, जर्मनी और रशिया इसमें आते थे। देखो रशिया एक जो है उस दौरान until world war one, first world war, ये जो है उसमें आते थे, यानी कि जो बेस्ट था वो यहाँ पे आता था। अब तभी ब्रिटेन का जो इतना ज्यादा आप लोगों ने देखा था कि जो फैला था ब्रिटेन, कब्जा करा था जो भी कंट्रीज पे और काफी देर तक रूल करा था, वो सब इसी वजह से था क्योंकि वहां पे जो लोग काबिल होते थे इनके अपने, वो आके चीजें करते थे। हम लोगों ने इंडिया में भी देखा था जो बहुत ज्यादा लोग होनहार होते थे, ये उनको भी कोशिश करते थे कि वो गवर्नमेंट के फॉर्म में कहीं पे आ जाए और हमारे अगेंस्ट ना जाए। तो ये चीजें जो थी इन्होंने बहुत अच्छे से फॉलो करी थी अपने टाइम, और ये भी आपके आते हैं। नेक्स्ट पे आते हैं जिसके लिए बहुत सारे बच्चे वेट करते थे, डिक्टेटरशिप क्या होती है। डिक्टेटरशिप क्या होता है, ये सिमिलर आप कहीं मान लेते हैं, सिमिलरली ये चलती है ऑथोरिटेरियन के साथ और टोटलिटेरियन के साथ, गवर्नमेंट के साथ सेम ही ऑलमोस्ट। इस गवर्नमेंट में क्या होता है, डिक्टेटर जो है वो रूल करता है, अथॉरिटी जो होती है मेंटेन करने की मिलिट्री पावर्स को या फिर किसी भी तरीके की डिक्टेटरशिप को, ये सब की सब इनके पास आती है, यानी कि तानाशाही जो होती है वो आ जाती है एक Form of Government. अब ये चार नाम आप लोग यहाँ पे याद रखना। अडोल्फ हिटलर की अगर बात करूं जो जर्मनी की थी, टोटल टोटलिटेरियन में टैक्टिक्स में यूज करते थे, लेकिन डिक्टेटर यहाँ पे एडोल्फ हिटलर भी थे। इनके अलावा जोसेफ स्टालिन जो सोवियत यूनियन के थे, सद्दाम हुसैन जो इराक से थे, और आज की डेट में नॉर्थ कोरिया आप लोग देख ही रहे हैं। नेक्स्ट पे आते हैं रिपब्लिकनिज्म। अब यहाँ पे क्या है, आप लोगों ने बहुत सारी कंट्रीज के नाम के पहले देखा होगा, republic of dash, dash republic. अब ये क्या होता है, जब इस तरीके की कोई भी चीज लिखी जाती है तो जो ट्रू रिपब्लिक होता है, it means the citizen have the power, they have the voting power and the power to change their government. The type is also confusing at it resembles with federalism and theocracy. साथ ही साथ कुछ कंट्रीज ऐसी होती हैं जिसके पास जैसे मान लीजिए पार्लियामेंट्री सिस्टम है तो वो पार्लियामेंट्री रिपब्लिक भी है, और कुछ कंट्री ऐसी जिनके पास प्रेसिडेंट है तो वो प्रेसिडेंशियल रिपब्लिक भी है। तो यहाँ पे बस आप लोग ये याद रखिएगा, इस पे ज्यादा क्वेश्चन नहीं आते, एक दो नाम याद रख लेना। अब बात करेंगे कुछ Mcqs को लेके। अभी तक जो इंपॉर्टेंट टाइप्स थी वो मैंने पूरी डिटेल में बता दी।
जिनके बारे में बस आपको थोड़ा सा एक आइडिया होना चाहिए था, उसको मैंने आप लोगों को यहाँ पे डिस्कस कर दिया। अब सीधा हम लोग चलेंगे Mcqs के ऊपर, और मैं ये उम्मीद करता हूँ कि आज ये जो 10 Mcqs हम लोग करेंगे इसमें से आप लोग आज के लेक्चर में ही सात प्लस जो है वो स्कोर करें। सबसे पहली चीज क्या है, कौन सी वो टाइप होती है गवर्नमेंट की जिसमें राजा या रानी जो है वो सारी पावर्स को होल्ड करते हैं। तो पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर लिख के बताइए या फिर अपने पेज पे आंसर लिख लीजिए, ताकि जब मैं लास्ट में आंसर करूं यहाँ पे डिस्कस तो आपके जितने भी आंसर हैं वो सही हो। तो बिल्कुल सही आंसर्स जो हैं यहाँ पे आप लोगों ने किए हैं। उसको किस टाइप का कहा जाता है, वो कहा जाती है मोनार्की में। ठीक है, ऑप्शंस देख लो एक बारी आराम से, फिर आंसर करो। Type of government where one person और small group hold all the power, बताओ कौन सा होता है वो टाइप ऑफ गवर्नमेंट जहां पे एक आदमी या एक स्मॉल ग्रुप जो है वो सारी पावर को होल्ड करता है। बता दो, एक पर्सन या small group holds all the power. अब ऑप्शंस में जाओगे, ये तो होगा नहीं, ये तो होगा नहीं। अब मोनार्की में और डिक्टेटरशिप में किसमें आंसर करोगे? इसका आंसर होगा आपका डिक्टेटरशिप। ठीक है, यहां पे ये चीज याद रखना। नेक्स्ट पे आ जाओ, type of government where all the voters in a community meet to make laws and decide action, उसको क्या कहा जाता है? देखो मैंने वापस से आपको बताया है कि जितने भी लोग हैं, जितने भी वोटर्स हैं, वो क्या करते हैं, लॉज बनाते हैं और डिसाइड करते हैं एक्शन होगा या नहीं होगा। तो आंसर क्या होगा, ये होगा डायरेक्ट डेमोक्रेसी में। एग्जाम्पल के तौर पे क्या बोला था, स्विट्जरलैंड। ठीक है, नेक्स्ट पे आ जाओ। कौन सी ऐसी टाइप ऑफ गवर्नमेंट है जो इलेक्ट करती है representative to make all government decisions? अब यहां पे बताओ, देखो कौन सी टाइप होती है जो इलेक्ट करती है रिप्रेजेंटेटिव्स को। ऑप्शंस के साथ चलो, देखो डायरेक्ट में नहीं है, डायरेक्ट में हम लोग रिप्रेजेंटेटिव को इलेक्ट नहीं करते, मोनार्की में भी नहीं करते, डिक्टेटरशिप में नहीं कर सकते। इसका आंसर क्या आ जाएगा, रिपब्लिक। ठीक है, अब आप बोलोगे सर ये तो हम लोगों ने डेमोक्रेसी में पढ़ा था, तो यहाँ पे मैंने आपको बता देना पार्लियामेंट्री रिपब्लिक या प्रेसिडेंशियल रिपब्लिक, तो ये उसी का ही पार्ट आ जाता है। अब यूनाइटेड स्टेट्स की अगर मैं बात करूं, वहां पे आप लोगों को किस तरीके की गवर्नमेंट जो है देखने को मिलती है, क्या डायरेक्ट डेमोक्रेसी है, रिपब्लिक है, डिक्टेटरशिप है या मोनार्की है? देखो आंसर आपको पता है, आंसर क्या होगा इसका, रिपब्लिक जो है गवर्नमेंट हमें देखने को मिलती है। नेक्स्ट पे आ जाओ, Word that means that the government has complete control over the lives of its citizens. अब यहां पे इसका आंसर बताओ क्या होगा, ध्यान से पढ़ना है इसको, क्या लिखा गया है, और ऑप्शंस भी आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे आप लोग कंफ्यूज भी हो, कंफ्यूज भी हो सकते हैं, बट कंफ्यूजन मैं मानता हूं कि होनी नहीं चाहिए क्योंकि लेक्चर अभी पढ़ा है। उस टाइप ऑफ गवर्नमेंट कौन सा ऐसा वर्ड है जो डिफाइन करता है कि complete control over the lives of its citizens? Monarchy है, टोटलिटेरियन है, एब्सोल्यूट है या रिपब्लिक है?
तो देखो इसको हम लोगों ने अभी डिस्कस करा था। जब आपके पास पूरा का पूरा यहाँ पे कंट्रोल आ जाता है किसी की जिंदगी के ऊपर भी, तो वो क्या है यहाँ पे? टोटलिटेरियन। नेक्स्ट पे आओ। Which of the following is good example of a dictatorship? इनमें से कौन सी कंट्री ऐसी है जो कि एक एग्जाम्पल है डिक्टेटरशिप की? ग्रेट ब्रिटेन नहीं है। ग्रेट ब्रिटेन हम लोगों ने पढ़ा था अभी, वो किसकी फॉर्म में आ जाती है यहाँ पे? ग्रेट ग्रेट ब्रिटेन हम लोगों ने अभी पढ़ा था, वो हमारी आ जाती है कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की में। जर्मनी नहीं है, कनाडा नहीं है। आंसर आज की डेट की अगर बात करूं तो वो है आपका नॉर्थ कोरिया। नेक्स्ट पे आते हैं, which who holds the most power in the United States. और इसका आंसर बहुत सारे बच्चे गलत करेंगे। बच्चे के यहाँ पे आंसर करेंगे प्रेसिडेंट। सबसे ज्यादा पावर यहाँ पे होती है अमेरिकन पीपल की। याद रखना, इंडिया की भी अगर बात करें प्राइम मिनिस्टर से ज्यादा पावर जो है वो आम नागरिक के बीच में, क्योंकि वो उसको हटा सकते हैं। ये चीज अब यहाँ पे याद रखना, कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। Which of the following is an absolute monarchy? कौन सी है? सऊदी अरेबिया, हम लोगों ने अभी डिस्कस करा। और ये है आपका आज का होमवर्क। इस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट लेके मुझे कमेंट बॉक्स में आंसर लिख के बताइएगा कि इसका आंसर क्या होगा। ऑटोक्रेसी is when dash. ये चार ऑप्शंस आप लोगों के सामने हैं, आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा इसका आंसर क्या होता है। और अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया है, आप लोगों को अगर चाहते हैं आपको Complete Course जो है वो एक ही जगह पे सारी की सारी चीज़ें जो है वो मिल जाएं, पीडीएफ, Notes, Mock Test, हर एक चीज़, तो आप लोग इस कोर्स को भी ज्वाइन कर सकते हैं हमारी ऐप के ऊपर। ये कुछ ही टाइम तक आपका जो है लिमिटेड ऑफर जो है वो मिलता रहेगा। उसके बाद कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताना कि आज का लेक्चर आप लोगों को कैसा लगा, और मिलते हैं आपसे जल्द नए लेक्चर के साथ। आज के लिए दीजिए इजाजत। Have a nice day, all the very best. मिलेंगे कल नए लेक्चर के साथ।